अपना पात बेचकर हर हफ्ते सैंतीस लाख रुपए कमाने वाली एक्ट्रेस और TikTok Star Stephanie Matto की जान बाल बाल बची है। अमेरिका के सबसे बड़े न्यूज़ पोर्टल मेट्रो के मुताबिक स्टेफनी के सीने में तेज दर्द उठा था, जिसके बाद उनके दोस्तों ने उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया। कई बड़े शोज में काम करने वाली स्टेफनी जार में भरकर अपना पात बेचती हैं और इससे वो हर हफ्ते सैंतीस लाख रुपए कमाती हैं। स्टेफनी के पात खरीदने वालों की डिमांड दिन पर दिन बढ़ रही है। इस डिमांड को पूरा करने के लिए स्टेफनी हर हफ्ते इतना पात इकट्ठा कर रही हैं कि वो करीब 50 जार भरकर बेच पाएं। इन जार को लोग ऑनलाइन खरीद रहे हैं और एक जार के लिए स्टेफनी एक हज़ार डॉलर यानी करीब चौहत्तर हज़ार रुपये चार्ज करती हैं। इसकी बढ़ती डिमांड का अंदाज़ा आप ऐसे लगा सकते हैं कि अब स्टेफनी अपने पात की एनएफटी बनाकर उसे क्रिप्टो करेंसी के जरिए बेच रही हैं। अलग अलग तरह की चीज़ें खाकर स्टेफनी पात बनाती हैं और फिर जार के अंदर एक फूल डालकर उसमें अपना पात भरकर बेचती हैं। स्टेफनी के इंस्टाग्राम पर करीब ढाई लाख फॉलोअर्स हैं और इनमें ज़्यादातर वही लोग हैं जो स्टेफनी का पात खरीदते हैं। अब स्टेफनी का बिजनेस इतना बढ़ गया है कि लोग उनके पात के दीवाने हो गए हैं। बड़े बड़े यूट्यूब चैनल्स पर उनके पात का रिव्यू किया जा रहा है। हाल ही में जब स्टेफनी ने पात बनाने के लिए तीन प्रोटीन शेक और एक कटोरा ब्लैक बीन सूप पिया तो उन्हें बुरी तरह से गैस बन गई। इस गैस ने उनके सीने में दर्द कर दिया, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। डॉक्टरों ने स्टेफनी को चेतावनी दी है कि अगर वो ऐसा करती रहीं तो उनकी जान भी चली जाएगी। फिलहाल इस अजीब और गरीब खबर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट में बताइए और भी ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए।